हेलो बच्चों, क्या हाल चाल। तो बच्चों हम अपना जो टॉपिक कवर कर रहे थे बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन, आज बेटा हम इसके अंदर रेगुलेशन ऑफ कार्डियक एक्टिविटीज देखने वाले हैं। हमारा हार्ट रेगुलेट कैसे होता है। अब आप कहोगे सर ये क्या बात हुई, आपने तो जब नोडल टिश्यूज बताए थे इसके अंदर तो आपने कहा था ये तो सेल्फ रेगुलेटिंग सिस्टम है, हमारा जो हार्ट है उसको बाहर से रेगुलेशन की जरूरत पड़ती ही नहीं। हाँ बेटा हमने कहा था, वही चीज तो हमें समझनी है। हम अगर ये कहें कि हमारा जो हार्ट बीट हो रहा है बेटा वो किसके स्टिमुलस की वजह से हो रहा है, तो वो जो नोडल फाइबर्स हैं जो हार्ट के अंदर प्रेजेंट थे बेटा, जिनको हमने एसए नोड, एवी नोड, जो एट्रोवेंट्रिकुलर नोड थे या फिर जो बंडल वगैरह थे या, या, या फिर जो बंडल ऑफ हिस की हमने बात करी थी बेटा, ये सब क्या करते हैं, <laughs> इंपल्सेस जनरेट करने का काम करते हैं, बिल्कुल सही है। लेकिन अगर कोई इमरजेंसी सिचुएशन आ जाए तो हम ये कोशिश करते हैं बेटा कि हमारा जो मेटाबॉलिक रेट है, बीएमआर वगैरह हाई हो जाता है, आप जानते हो इमरजेंसी सिचुएशन के अंदर हमारा जो हार्ट है बेटा तेज तेज धड़कने लग जाता है। तो ये जो इंक्रीज हार्ट रेट है या फिर जो हमारा बीएमआर बढ़ा, इसके लिए इंपॉर्टेंट क्या था, क्या इन ऐसे नोड और एवी नोड ने कुछ एक्स्ट्रा करना शुरू कर दिया? तो बेटा हम इसकी बात करने जा रहे हैं। जब कोई इमरजेंसी सिचुएशन आ जाती है तो उस समय होता क्या है बबुआ कि हमारा जो नर्व फाइबर है ना, जो न्यूरॉन्स हैं, वो एक्ट करना शुरू करते हैं, वो कुछ ऐसे सिक्रीशंस रिलीज करते हैं बेटा जिसकी वजह से हमारे हार्ट की एक्टिविटीज इंक्रीज कर जाती है, हमारा हार्ट रेट इंक्रीज कर जाता है, हार्ट बीट इंक्रीज कर जाती है। समझ रहे हो? तो आज हम किसकी बात करने वाले हैं, ड्यूरिंग इमरजेंसी सिचुएशन या फिर बेटा जब हम, जब हम साइकिलिंग कर रहे हो, रनिंग कर रहे हो, है ना, एक्सरसाइज मोड में हो, तो आप ये देखते हो जनरली हमारी जो हार्ट की एक्टिविटी इंक्रीज कर जाती है क्योंकि हमारे बॉडी की डिमांड बढ़ गई भैया, ऑक्सीजन की सप्लाई हमें, हमारे बॉडी को ज्यादा चाहिए। ऑक्सीजन किसके थ्रू पहुंचेगा, हीमोग्लोबिन जो आरबीसी से बाइंड होता है बेटा, आरबीसी के थ्रू पहुंचेगा। और आरबीसी जल्दी जल्दी कब लेकर जाएगी बेटा, जब जल्दी जल्दी हमारा हार्ट पंप करेगा। मेरी बात समझ रहे हो? तो इसके लिए हमारी कार्डियक एक्टिविटीज को रेगुलेट करना बड़ा जरूरी है। कैसे हम रेगुलेशन करेंगे बेटा, सुनो जरा ध्यान से। हम कह रहे हैं अच्छा क्या यही यही तरीका है रेगुलेशन का बेटा? यही तरीका नहीं है। न्यूरल रेगुलेशन के साथ में मैं हार्मोनल रेगुलेशन की बात करूंगा और आयनिक रेगुलेशन, तीन तरीके से हम रेगुलेशन की बात करेंगे। तीनों हम आपके सामने बेटा लिख देते हैं। सबसे पहले तो हम न्यूरल रेगुलेशन देखने वाले हैं। न्यूरल रेगुलेशन किसका, हार्ट की एक्टिविटीज का न्यूरल रेगुलेशन कैसे होगा, पहले हम इसको समझेंगे। इसके बाद में हार्मोनल रेगुलेशन देखेंगे बेटा, हार्मोनल रेगुलेशन, और फिर आयनिक रेगुलेशन।
ये तीनों चीजें हम देखने वाले हैं। तो देखो जरा ध्यान से, जो न्यूरल रेगुलेशन है बेटा, इसके अंदर होता क्या है, होता यह है कि आ, हमारा जो हार्ट है ना, जब भी कभी इमरजेंसी सिचुएशन आती है तो क्या आप जानबूझ के अपनी जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज उसको बढ़ाने की कोशिश करते हो? या क्लास के अंदर मान लो है ना, सपोज करो हम क्लास में पढ़ा रहे हैं और जानते हो हमारी आदत गड़बड़ है ही है, हम पूछने लग जाते हैं, है ना, चलो तुम खड़े हो जाओ, तुम खड़े हो जाओ, तुम खड़े हो जाओ, है ना, कुछ पुरानी चीजें जो हमने पढ़ा रखी उसको पूछने लग जाते हैं, तो बच्चा डर जाता है एकदम से। उस समय बेटा आप फील करना, क्या आपकी जो हार्ट की एक्टिविटी थी, जो हार्ट बीट वगैरह थी बेटा, वो इंक्रीज हुई है? यस हुई है। और आपकी ही नहीं, जिसको हमने खड़ा किया बेटा उसकी तो इंक्रीज हुई ही हुई है, उसके साथ वाला जो बैठा रहता है उसकी भी हालत खराब हो जाती है, उसको लगता है अब मेरा नंबर है, इसका मतलब है ना, इसका मतलब मेरा नंबर है अब इसके बाद में, है ना, उसकी बढ़ जाती है। या सब एकदम है ना डरे डरे बेचारे किताब देख रहे होते हैं कि सर कहीं किसको ना खड़ा कर दें, सब एकदम है ना एकदम एकदम चौकन्ने हो जाते हैं। ऐसा होता कि नहीं होता क्लास के अंदर? होता है, बिल्कुल होता है। ये कैसे होता हो? तो सुनो, यहाँ पे हमारा ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम काम करता है, एएनएस। कौन काम करता है बेटा? ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम काम करता है। अब ये एनएस करता क्या है बेटा? ये करता ये है, एक हमारे गुरुजी जब हम पढ़ा करते थे बेटा, तो उस समय हमारे गुरुजी पढ़ाया करते थे, एक फार्मूला उन्होंने दिया था, बड़ा ही खूबसूरत फार्मूला था। वो फार्मूला मैं एज इट इज आपके सामने रखने जा रहा हूं, क्योंकि उसी से मुझे भी याद होता है और आपको भी उसी से याद होगा, समझ रहे हो? वो फार्मूला मैं कोड करने जा रहा हूं आपके सामने, देखें जरा। एक संत है जिनका नाम है बेटा पीसीएबी, संत है, एक नाम है इनका पीसीएबी, है ना, ठीक है। अब सुनो, ये जो संत पीसीएबी बेटा हमने फॉर्मूला लिखा, इसके अंदर हमने ये कहा कि जब भी कभी इमरजेंसी सिचुएशन आएगी, हमारा सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, ऑटोनॉमिक के अंदर बेटा सिंपैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक दो की बात करते हैं। हमारा जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम है, नर्वस सिस्टम है बेटा, ये एक्ट करना शुरू करता है। और ये जब एक्ट करता है बेटा तो करता क्या है, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम की वजह से यहां पे एड्रेनालिन और नॉन एड्रेनालिन के सिक्रीशंस रिलीज होते हैं। कौन से सिक्रीशंस बेटा? एड्रेनल एड्रेनालिन और नॉन एड्रेनालिन, एड्रेनालिन एंड एड्रेनालिन के सिक्रीशन रिलीज होते हैं। और ये सिक्रीशन से बेटा करते क्या है, टैकीकार्डिया सिचुएशन क्रिएट करते हैं। कैसी सिचुएशन? टैकीकार्डिया, टैकीकार्डिया।
टैकीकार्डिया। टैकीकार्डिया का मतलब बेटा टैकी टर्म कहीं पे भी लग जाए तो इसका मतलब ये होता है कि हार्ट की जो एक्टिविटी है वो इंक्रीज कर गई है। जो हार्ट की एक्टिविटी बेटा वो क्या कर गई, इंक्रीज कर गई है। किस सिचुएशन की बात कर रहे हैं हम? टैकीकार्डिया सिचुएशन की बात कर रहे हैं। सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम जब एक्टिवेट हुआ बेटा, इसने क्या रिलीज किया? Adrenaline and nor adrenaline release किए, जिसकी वजह से टैकीकार्डिया हुआ, हमारी हार्ट की एक्टिविटी इंक्रीज कर गई। अगर क्या अब, अब ये बताओ बेटा, आप, आप ये सोचो कि क्या इमरजेंसी सिचुएशन लगातार बनी ही रहती है? नहीं। जैसे सीढ़ी चढ़ के आप आए एकदम दौड़ते हुए दौड़ते हुए, आप देख रहे हो एकदम हाफा आ रहा है, आपकी एकदम धड़कन एकदम बढ़ी हुई है, दो मिनट बैठते हो, रिलैक्स करते हो, तुरंत आपकी हार्ट की एक्टिविटीज नॉर्मल हो जाती हैं, जो ब्रीदिंग रेट है आपका नॉर्मल हो जाता है। तो जो नॉर्मल हुआ बेटा, उसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल था? उसके लिए रिस्पॉन्सिबल था सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम। कौन? पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम, है ना। सिंपैथेटिक वाले ने बेटा क्या किया था? टैकीकार्डिया किया था, और parasympathetic nervous system, parasympathetic nervous system ये क्या करने वाला है बेटा? ये करने ये वाला है ब्रैडीकार्डिया के सिचुएशन क्रिएट करने वाला है। ब्रैडीकार्डिया, ब्रैडीकार्डिया के अंदर क्या होगा बेटा? जो हार्ट की एक्टिविटी बढ़ी थी वो डिक्रीज कर जाएगी, बढ़ी हुई हार्ट की एक्टिविटीज को नॉर्मल पे लेकर आएगा। ये कैसे होता होगा बेटा? तो यहाँ पे एक, एक, अ, एसिटाइल कोलिन नाम का बेटा एक केमिकल रिलीज होता है, एसिटाइल कोलिन। ये एसिटाइल कोलिन करता क्या है बेटा? ब्रेडिकार्डिया, जो ये बढ़ी हुई हार्ट की एक्टिविटी है इसको डाउन करके नॉर्मल पे लेके आता है। कहां पे? नॉर्मल पे लेके आता है, मतलब टैकीकार्डिया से ब्रैडी, अ, ब्रैडीकार्डिया सिचुएशन हो गई, है ना। और यहाँ पे बेटा ये कभी-कभी ये पूछा जाता है, सिंपैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक करके पूछ लिया जाता है, कभी-कभी आपसे बेटा फाइबर्स के बारे में पूछा जाता है। Adrenergic and cholinergic nerve fibre आपको याद रखना है। ये ए का मतलब क्या है बेटा? ये ए का मतलब एडिनर्जिक नर्व फाइबर से है। किससे है बेटा? एडिनर्जिक नर्व फाइबर से है, एडिनर्जिक, एडिनर्जिक नर्व फाइबर, है ना। और सी का मतलब कोलिनर्जिक, कोलिनर्जिक नर्व फाइबर से है, है ना, कोलिनर्जिक एडिनर्जिक नर्व फाइबर। ये क्या करेगा बेटा? एसिटाइल कोलिन रिलीज करवाएगा कोलिनर्जिक, है ना, और ये ब्रैडीकार्डिया सिचुएशन क्रिएट करेगा। तो इस तरीके से हमारी जो हार्ट की एक्टिविटीज बेटा ड्यूरिंग इमरजेंसी सिचुएशन बढ़ गई थी वो क्या होगी? बिकम्स नॉर्मल, है ना, वो नॉर्मल हो जाएगी। ये था न्यूरल रेगुलेशन। अब जरा हार्मोनल रेगुलेशन सुने बेटा। इसमें हम दो हार्मोन की बात करते हैं। हार्मोनल रेगुलेशन के अंदर बेटा दो हार्मोन की बात करते हैं, दोनों सुने जरा ध्यान से। एक तो एड्रेनालिन जो कि एड्रिनल मेडुला से बेटा रिलीज होता है, ये अभी अभी यहाँ पे भी है ना एड्रेनर्जिक नर्व फाइबर्स, एड्रेनालिन की हम बात कर रहे थे बेटा, एड्रिनल मेडुला से भी है ना, हम क्या कह रहे हैं, एड्रेनालिन हार्मोन रिलीज होता है। इसके अलावा thyroxine hormone, thyroxine hormone release होता है। जो बेटा बीएमआर हमारा बढ़ा हुआ है ना, जो, अ, मेटा, अ, बेसल मेटाबॉलिक रेट जो बढ़ा हुआ है बेटा, उसके लिए कहीं ना कहीं थायरॉक्सिन जिम्मेदार होता है। एड्रेनालिन क्या करता है बेटा, एड्रेनालिन और थायरॉक्सिन ये दोनों ही ब्रेडिकार्डिया, टैकीकार्डिया वाली सिचुएशन क्रिएट करते हैं। कैसी सिचुएशन बेटा, टैकीकार्डिया वाली सिचुएशन। ये हार्मोन रेगुलेशन के अंदर बेटा दो हार्मोन आप याद रखना, adrenaline and thyroxine. Ionic regulation के अंदर अगर हम कहें आपसे, आयनिक रेगुलेशन के अंदर आपको मेनली बेटा है ना दो तीन आयन से केवल उन्हीं के फंक्शन आपको जानने चाहिए आयनिक रेगुलेशन के अंदर। आयनिक रेगुलेशन के अंदर बेटा सबसे पहले सोडियम आयन की बात कर लो। किसकी बात कर लो बेटा, सोडियम आयन की। सोडियम आयन क्या करता है, सोडियम आयन करता है ये बेटा कि ये जो वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन है ना, वेंट्रिकल क्या करता है बेटा, कॉन्ट्रैक्ट करता है। वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट करता है कितनी फोर्स के साथ कॉन्ट्रैक्ट करेगा इस बात पे डिपेंड करता है बेटा कितना स्ट्रोक वॉल्यूम होगा। स्ट्रोक वॉल्यूम आप जानते हो ना, स्ट्रोक वॉल्यूम हो जो 70 एमएल है ना पर वेंट्रिकल की हम बात कर रहे थे बेटा, वो क्या है कि जितना तेजी के साथ वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा उतना ज्यादा उसका स्ट्रोक वॉल्यूम होगा। अगर वेंट्रिकल धीरे से ऐसे कॉन्ट्रैक्ट करे, ऐसे ऐसे ऐसे, है ना, आए हम जो कोई बैलून है बहुत आपने पानी भरा एकदम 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 ऐसे दबा दिया, बहुत तेजी के साथ दबा दिया, बहुत तेजी के साथ दबा दिया तो पानी बहुत तेजी के साथ बाहर निकलेगा, ज्यादा पानी निकलेगा। आराम से दबाओगे थोड़ा पानी निकलेगा, समझ रहे हो, और धीरे धीरे निकलेगा, ठीक है। तो ऐसा है। तो सोडियम बेटा क्या करता है, ये फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन है ना, फोर्स ऑफ वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, अगर सोडियम आयन ज्यादा है तो ये फोर्स ऑफ वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन को डिक्रीज करेंगे, है ना, decreases force of ventricular contraction, है ना। सोडियम यहां लिख देते हैं बेटा, नीचे है ना, नीचे लिख देते हैं क्योंकि उधर आपको दिखाई नहीं पड़ेगा। ये सोडियम क्या करेगा बेटा, सोडियम अगर इसका, तो ये डिक्रीजेस करता है force of ventricular contraction, ventricular contraction के फोर्स को डिक्रीज करने का काम करता है। अच्छा, अगर हम सोडियम आयन की बात कर ले, पोटेशियम आयन की बात कर ले बेटा, किसकी, पोटेशियम आयन की। पोटेशियम आयन के बारे में कहें बेटा, ये हार्ट रेट को ही डिक्रीज कर देता है। किसको, हार्ट रेट को। जो कॉन्ट्रैक्शन का नंबर था ना, उस नंबर को मतलब कम कॉन्ट्रैक्ट करवाएगा हार्ट, है ना। तो ये क्या करेगा, पोटेशियम आयन क्या करेगा बेटा, decreases the rate of heart contraction, है ना, decreases the rate of Decreases the rate of heart contraction, heart के कॉन्ट्रैक्शन का रेट डिक्रीज कर देता है, ठीक है। अच्छा, इसके, इसके बाद में बेटा हम किसकी बात करते हैं, सोडियम की बात हो गई, पोटेशियम की बात हो गई, इसके अलावा बेटा हम कैल्शियम आयन की बात करने जा रहे हैं, सी ए प्लस टू की बात करने जा रहे हैं, है ना, प्लस प्लस, है ना, ठीक है। ऐसे कैल्शियम आयन डाइवेलेंट आयन है बेटा, इसकी बात करने जा रहे हैं। ये क्या करेगा, इन दोनों ने तो बेटा क्या किया, अगर हम सोडियम पोटेशियम को कंबाइंड रूप से कहें बेटा, तो ये दोनों मिलकर कार्डियक आउटपुट को डिक्रीज करने का काम कर रहे हैं। किसको, कार्डियक आउटपुट को, को डिक्रीज करने का काम कर रहे हैं। बबुआ समझ में आ रहा होगा, है ना। ये जो कार्डियक आउटपुट है बेटा, इसको डिक्रीज करने का काम ये दोनों मिलकर कर रहे हैं। कैल्शियम आयन करता क्या है बेटा, ये इंक्रीज करने का काम करता है, स्पीड ऑफ इंपल्स और फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन दोनों को बढ़ा देता है बेटा। किसको बढ़ाता है ये, स्पीड ऑफ, ये जो कैल्शियम आयन है बेटा, पर यहां पे लिख देते हैं ना, यहीं पे लिख देते हैं ना, इधर ही लिख देते हैं। ये जो कैल्शियम आयन है बेटा, कैल्शियम आयन, ये speed of impulse, speed of plus force of contraction है ना, फोर्स ऑफ वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, इन दोनों को इंक्रीज करने का काम करता है, ठीक है। ये घटाएंगे ये दोनों, और कैल्शियम आयन क्या करेगा बेटा, बढ़ाएगा। तो ये जो टॉपिक था बेटा, जिसको हम थोड़ा सा स्पीड में खींचे बेटा, क्योंकि मैं बहुत लंबा लेक्चर नहीं इसके ऊपर फॉर्म करना चाह रहा था, मैं चाहता हूं कम टाइम के अंदर आपको ना ज्यादा चीजें समझ में आ जाए। रेगुलेशन ऑफ Cardiac Activity के अंदर बेटा हमने देखा किस तरीके से हम हार्ट की एक्टिविटीज को रेगुलेट कर सकते हैं, न्यूरल रेगुलेशन, हार्मोनल और आयनिक रेगुलेशन के थ्रू, ठीक है। अच्छा, तो बच्चों एक लेक्चर इसके अंदर और है जिसके अंदर हम डिजीज पूरा कवर करने वाले हैं, एक ही लेक्चर लेंगे बेटा, पूरी डिजीज उसी में कवर करेंगे। तो उम्मीद करते हैं बेटा कि जो पुराने वीडियोस हैं वो आपने देखे होंगे और देख करके नोट्स वगैरह फॉर्म किया होगा, एनसीईआरटी रीड करी होगी, क्वेश्चन सॉल्विंग करी होगी। हर लेक्चर में बेटा यही बात बोलते हैं, हम आज भी बोल रहे हैं, बहुत जरूरी है एक तरीके से स्टेबल हो के बेटा आपको लगातार मेहनत करने की जरूरत है। अगर आपको लगता है कि इधर देख लो उधर देख लो, दुनिया भर की चीजें कर डालो, इससे होगा कुछ नहीं, आखिरी में आपके हाथ में कुछ नहीं आएगा। एक जगह जगह पे बेटा है ना कंटेंट को देखें, भरोसा करें एक के ऊपर और पूरी तरीके से जो है लग जाए तैयारी में। टाइम बहुत कम है, हम चाहते हैं बेटा कि आपकी जो मेहनत है वो सफल हो, है ना। एक जगह पे गड्ढा खोदो अभी पानी निकलेगा, अलग-अलग जगह खोदोगे नहीं निकलेगा। तो मैं ये कह रहा हूँ बेटा, एक कंटेंट, एक बुक आपके पास एनसीईआरटी और एक कोई भी गाइड बुक जो एनसीईआरटी बेस्ड हो, है ना, वो करो और रिजल्ट देखना आप, है ना। जो मैं कह रहा हूँ बेटा उसका कुछ मतलब है, एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, ठीक है। बाकी आप लोग समझदार हो। तो इसी नोट के साथ बेटा इस लेक्चर को कंक्लूड करते हैं। Thank you very much.
कितनी दफा